महाभारत, तो महाभारत में मैंने बताया कि पांडु के पांच पुत्र नहीं थे बल्कि छह पुत्र थे, जिसको हम लोग जो है कर्ण कहते हैं। और जो है रामायण की चर्चा करते हुए मैंने बताया कि दशरथ के चार बच्चे नहीं थे बल्कि पांच बच्चे थे। एक जो है शांता देवी भी जो है दशरथ की पुत्री थी, तो पांच हुए ना। सिमिलरली अभी आप देख रहे थे नाउन में, क्या देख रहे थे बाबू? नाउन में आप ये देख रहे थे कि नाउन के पांच पुत्र हैं। कितने पुत्र, पुत्र हैं? पांच पुत्र हैं। पहला मैंने बताया क्या? पीएन माने प्रॉपर नाउन। दूसरा मैंने बताया बाबू सीएन कॉमन नाउन। तीसरा मैंने बताया बाबू कलेक्टिव नाउन। और जो है चौथा मैंने बताया मटेरियल यानी कि एमएन। और पांचवा जो है मैंने बताया क्या चीज? एएन यानी कि अब्स्ट्रैक्ट नाउन। इसमें जो है एक नोट में आपको याद रखना है बाबू, नोट मतलब अपवाद। जैसे मेल और फीमेल होते हैं ना, तो उसके अलावा भी एक तीसरा पर्सन आपको ट्रेन में मिलता होगा जो ताली बजाते हुए नजर आता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं बाबू, english में फिफ्टी फिफ्टी कहते हैं, यूनक भी कहते हैं, ठीक है ना। मतलब मैं बात कर रहा हूं किसकी, मैं उसकी बात कर रहा हूं ये अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश ना मर्द है ना औरत है। अब किसे कह रहे हैं आपको शायद पता चल गया होगा। ओके, चलिए बहरहाल तो उसी तरह से मटेरियल नाउन को और अब्स्ट्रैक्ट नाउन को जब एक बना दिया गया है, गिन नहीं सकते हैं, लेकिन जिस माध्यम से गिनेंगे उस माध्यम के उस तरीके को हम लोग जो है क्या कहते हैं बाबू, मास कॉमन नाउन कहते हैं। ये चीज आपको याद रखना है। नोट में एक होता है बाबू छठा नंबर पर मास कॉमन नाउन। छठा क्या होता है बाबू? मास कॉमन नाउन। तो याद रखना है, मास का मतलब होता है द्रव्यमान, मतलब लिक्विड पदार्थ, और कॉमन मतलब अभी हम लोग पढ़ रहे थे कि कॉमन नाउन किसे कहते हैं, जिसका सिंगुलर से प्लुरल बन सके, प्लुरल से सिंगुलर बन सके। तो मास मतलब होता है द्रव्यमान, लिक्विड पदार्थ, जैसे ये मटेरियल नाउन है। तो अब बताइए कि जो है लिक्विड पदार्थ को कॉमन नाउन कैसे कहेंगे? इसलिए मैं बता रहा था कि जो लिक्विड पदार्थ है यानी कि मटेरियल नाउन है, जब उसको किसी माध्यम से, किसी तरीके से, किसी विधि से जब गिनने योग्य बना देते हैं, उसे हम क्या कहते हैं बाबू? मास कॉमन नाउन कहते हैं। ठीक है, यानी कि पांच नाउन तो आपने पढ़ा होगा, किसी टीचर से, किसी मास्टर साहब से, किसी किताब में, किसी पुस्तक में, या ऑनलाइन पढ़े होंगे, यूट्यूब पर पढ़े होंगे, ऐप पर पढ़े होंगे, लेकिन अगर मास कॉमन नाउन नहीं पढ़े हैं, अगर आपके एग्जाम में यही पूछ दिया तो क्या करेंगे, ठीक है ना। तो याद रखना है कि जब मटेरियल नाउन को किसी भी विधि द्वारा हम गिनने योग्य बना लेते हैं, that is called mass common noun. तो गिनने लायक हो गया तो कॉमन नाउन तो कहलाएगा ना, यानी कि मास जो हो गया, लिक्विड हो गया, मटेरियल हो गया, जो लिक्विड है वो गिनने के योग्य है तो कॉमन नाउन हो गया, उसका सिंगुलर प्लूरल बनेगा कैसे, तो ध्यान देना है। जैसे।
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.